हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। चलिए इस वीडियो में हम spanning tree protocol के बारे में जानते हैं। तो spanning tree protocol में के बारे में जानने से पहले हम ये जानते हैं कि हमें ऐसे प्रोटोकॉल बनाने की ज़रूरत ही क्यों पड़ी या STP की ज़रूरत ही हमारे नेटवर्क्स में क्या होती है। हमारे नेटवर्क्स अगर हम देखें अब धीरे धीरे एक्सटेंड होते जा रहे हैं, यानी कि पहले जो एक रूम या एक स्मॉल ऑफिस से काम स्टार्ट हुआ था, वो एक एंटरप्राइज network में लैन से आप लोग वैन्स में कनेक्टिविटी बना रहे हैं। अगर आप अपने स्मॉल लोकल एरिया network की बात भी करें तो आप देखेंगे कि हमारा जो ये पीसी वन है, अगर मैं इस पीसी टू से कनेक्ट करता हूँ तो आज आप ऐसा इन्वायरमेंट देखेंगे जहाँ पे एक एक ही स्विच नहीं है बल्कि मल्टी स्विच इन्वायरमेंट है, जहाँ पे एक स्विच दूसरे से और दूसरा तीसरे से ऐसे लीनियर फॉर्म में कनेक्ट होते चले जाते हैं। और कनेक्ट होने के बाद आपका पीसी वन जो मान लीजिए एक फर्स्ट फ्लोर पे है और एक फिफ्थ फ्लोर पे है या एक ही ऑफिस में बहुत सारे सिस्टम्स हैं, ये आपस में कम्युनिकेट कर पाते हैं। लेकिन इस लीनियर अप्रोच का एक डिसएडवांटेज है। वो डिसएडवांटेज ये है कि अगर कोई लिंक फेल हो जाए या कोई डिवाइस फेल हो जाए, तो जैसे हमारे इस केस में पीसी वन और पीसी टू के, के दोनों ही लिंक्स एक्टिव हैं, दोनों लिंक्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है और जिस जिन स्विचेस से ये कनेक्टेड हैं वो भी बड़े अच्छे से काम कर रहे हैं। लेकिन कहीं रास्ते में एक कनेक्शन फेल हो गया या एक डिवाइस फेल हो गया तो उससे उस उनके फेल होने से भी इन दोनों पीसीस के बीच में कम्युनिकेशन स्टॉप हो जाएगा। तो इस अप्रोच को चेंज किया जाए और चेंज किए करने के बाद जो अप्रोच निकल के आई वो थी हमारे नेटवर्क्स में रिडंडेंसी की ज़रूरत थी, यानी कि हमेशा एक जगह से या एक पीसी से या एक होस्ट से दूसरे होस्ट तक पहुंचने का एक से ज़्यादा रास्ता होना चाहिए। इसका बेनिफिट ये है कि अगर एक लिंक फेल हो जाए, जैसे ये डिवाइस फेल हो जाए या ये लिंक फेल हो जाए, तो हमारे पास एक और लिंक अवेलेबल रहे वहां तक पहुंचने का। अब रिडंडेंसी अडॉप्ट करने लगे, अगर हम रिडंडेंसी को अडॉप्ट करते हैं तो इसके और कुछ हमें डिसएडवांटेजेस मिलते हैं या हम कहें कि हमें कुछ प्रॉब्लम्स हमारे नेटवर्क्स में आ सकती हैं। वो प्रॉब्लम है लूप्स की प्रॉब्लम, यानी कि अगर हम एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने के एक से ज़्यादा रास्ते रखते हैं, मान लीजिए दो रास्ते रखते हैं, तो ये आपके network में लूप्स को जन्म देता है और लूप्स के लूप्स से कुछ और नुकसान भी हो जाते हैं। लूप्स से लूप्स बनाने से क्या-क्या समस्याएं होती हैं, जैसे इस स्लाइड में आप देखेंगे कि switching loops gives problem if all links are active, और इनसे ब्रॉडकास्ट स्टॉर्म्स की प्रॉब्लम आती है, मल्टी मल्टीपल फ्रेम ट्रांसमिशंस हो जाते हैं और आपका जो स्विचेस का टेबल है कैम टेबल या फॉरवर्डिंग टेबल वो हो सकता है कि वो इनकंसिस्टेंट हो जाए। तो ये कैसे होता है? तो सबसे पहले ब्रॉडकास्ट स्टॉर्म्स के बारे में जानते हैं। तो ये कैसे एक लूप बनने से, लूप तो पहले आप समझ लीजिए कि ये अगर PC1 है और ये PC2 है तो यहाँ PC1 से PC2 तक पहुँचने के एक से ज़्यादा रास्ते हैं, यानी कि एक तो इस पाथ के थ्रू फॉलो होता है और दूसरा इस पाथ से भी हम यहाँ पहुँच सकते हैं। तो यानी कि लूप बनने के पूरे चांसेस हैं। ये कैसे होता है? मान लीजिए एक पीसी ने एक एआरपी रिक्वेस्ट भेजी और एआरपी रिक्वेस्ट स्विच के पास गई और स्विच ने उसको स्विच ने उसको अपने टेबल में चेक किया और अगर वो टेबल में उसको नहीं मिलती तो स्विचेस बाय नेचर या बाय फीचर उसको ब्रॉडकास्ट कर देते हैं। तो ब्रॉडकास्टिंग होने के बाद ये स्विच, ये जो आपकी एआरपी रिक्वेस्ट है, वो स्विच इस स्विच के पास भी जाएगी और इस स्विच के पास भी जाएगी। और यहाँ से सेम यही फंडा आगे चलेगा, यानी कि इनके भी अगर टेबल्स में नहीं है तो वो भी इसको ब्रॉडकास्ट कर देंगे। और ब्रॉडकास्ट होने के बाद अगर इस स्विच में जिससे पीसी कनेक्टेड है, ये यहाँ पे पहुंचेगी और पहुँचने के बाद दो जगह से इसको एक मैसेज मिलेगा और इसके बाद क्योंकि इस स्विच ने इसको ब्रॉडकास्ट कर दिया है तो ब्रॉडकास्ट का मतलब है ये सभी जो इसके स्विच पोर्ट्स हैं, जो पोर्ट्स हैं, उससे ये फ्लो हो जाएगी और ये इस पीसी को तो मिलेगी ही मिलेगी रिक्वेस्ट, लेकिन ये ऐसा भी होगा कि ये रिक्वेस्ट दोबारा से घूम के इस, क्योंकि इस पोर्ट से भी ये बाहर जा रही है तो आप देखिए कि इस यहाँ पे एक लूप का जन्म हो गया है और इस लूप को रोकने वाला कोई नहीं है। तो इस तरीके से ये लूप बन जाता है और ब्रॉडकास्ट स्टॉर्म आ जाता है, तूफान आ जाता है, जिससे कि आपका network कुछ ही एक मिनट से भी कम समय में पूरा का पूरा तबाह हो सकता है, यानी कि वो पूरा का पूरा network उसका बिल्कुल डेड हो सकता है और कोई भी यूजफुल कम्युनिकेशन नहीं होती है। इसी तरीके से मल्टीपल फ्रेम ट्रांसमिशंस भी, जैसे हमने पहले देखा कि एक फ्रेम भेजा गया, अब बी के टेबल में वो नहीं है तो बी ने उसको बी बी के बारे में इंफॉर्मेशन इस स्विच के पास नहीं है तो उसने उसको ब्रॉडकास्ट किया, आगे ब्रॉडकास्ट हुआ और अल्टीमेटली बी तक तो पहुँचा, लेकिन बी तक देखिए फ्रेम दो जगह से पहुँचा, एक तो इस पाथ को फॉलो करके और दूसरा इस पाथ को फॉलो करके। तो इसके पास मल्टीपल फ्रेम्स आ गए हैं। अब देखिए इससे स्विचिंग टेबल्स कैसे इनकंसिस्टेंट होते हैं। अब जो टेबल होता है इसने फ्रेम भेजा, वही फ्रेम दूसरी जगह गया। अब ए के पास ए कहता है कि जो ये स्विच है ये बोलता है कि ए के लिए पोर्ट वन से भी इंफॉर्मेशन है और पोर्ट टू से भी इंफॉर्मेशन है, तो मुझे किसको कौन सा एंट्री अपने यहाँ पे करना पड़ेगा, क्योंकि ए जो है वो दो जगह से इंफॉर्मेशन भेज रहा है, एक पोर्ट वन से इंफॉर्मेशन आ रही है और एक पोर्ट टू से इंफॉर्मेशन आ रही है। तो ये अगर इसको पीसी को तो इसको भेजता है और अगर इसको रिप्लाई करता है तो पोर्ट वन से भी रिप्लाई होता है और पोर्ट टू से भी, और इस तरीके से इस स्विच तक जो इंफॉर्मेशन आती है तो आप देखिए तो वो कहता है A is on port one, port two and port three, क्योंकि ए तो यहाँ पे भी है इसके पोर्ट वन से और इसके पोर्ट यहाँ से भी आ रहा है, टू से भी आ रहा है और थ्री जो डायरेक्टली कनेक्टेड है, तो इसका स्विचिंग टेबल कंफ्यूज हो जाता है। ये स्विच ये सोच नहीं पाता कि एक्चुअली में जो फ्रेम है या जो पीसी है जो ये फ्रेम सेंड कर रहा है वो कहाँ कनेक्टेड है, वो पोर्ट वन के साथ कनेक्टेड है, वो इस स्विच से इंफॉर्मेशन आ रही है या इस स्विच से इंफॉर्मेशन आ रही है। तो इसलिए आपका स्विचिंग टेबल भी इनकंसिस्टेंट हो जाता है अगर दोनों लिंक्स एक साथ एक्टिव रहेंगे। रिडंडेंसी को हमें प्रोवाइड करना है नेटवर्क्स में और वो भी बिना लूप्स के। तो यहाँ पे हमारी STP एक्शन में आती है। हमारे पास एक ऐसा प्रोटोकॉल होना चाहिए कि जो ऐसा काम करे कि दो पाथ तो हमारे पास हों हमेशा, लेकिन उनमें से एक पाथ एक समय में यूज हो और एक समय एक समय में वो दूसरा जो पाथ है वो टेम्पररी बंद रहे। और ये जो शटडाउन पोजीशन होगा ये जैसे ही जरूरत पड़े, यानी कि जो जिस पाथ से रास्ता, जिस रास्ते से डेटा जा रहा है अगर वो किसी कारण से ब्रेक हो जाए, स्विच फॉल्टी हो जाए, तो दूसरे रास्ते से ऑटोमेटिकली ट्रैफिक फ्लो होने लग जाए। तो ऐसा एक प्रोटोकॉल की जरूरत हुई और ये काम बहुत क्विकली और ऑटोमेटिकली होना चाहिए। ये नहीं कि आपका जो network इंजीनियर है वो जाएं और वहां पे जाके केबल लगा के उसको ठीक करें, ये सब काम ऑटोमेटिकली होना चाहिए। तो यहाँ से हमारे STP की शुरुआत होती है।